दोस्तों, मैं रितेश कुमार उपाध्याय, मेरे YouTube channel Ritesh LIC advisor में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे साथियों, आज की अपनी इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि एक LIC के ईमेल टेम्पलेट के अंदर एडिटिंग कैसे करते हैं। तो यदि आप इस जानकारी को चाहते हैं तो फिर मैं आपसे यही कहूंगा कि आप हमारी पूरी वीडियो को जरूर ध्यान से देखिएगा। दोस्तों, एक्चुअली है क्या कि यदि आप LIC के ईमेल टेम्पलेट को अपने मोबाइल में डाउनलोड कर चुके हैं और अपने मोबाइल के जरिए इसका उपयोग करना चाहते हैं तो इसके लिए आपके पास दो तरह की जानकारी होना बहुत जरूरी है। पहली जानकारी आपके पास यह होना चाहिए, देखिए है क्या कि यदि आप हमारी किसी वीडियो को देख रहे हैं जिसमें LIC के ईमेल टेम्पलेट की जानकारी दी हुई है तो उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस ईमेल टेम्पलेट का आपको लिंक मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करके आप उसको अपने मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपने उसको डाउनलोड कर लिया तो आप उसका उपयोग कर पाएंगे, क्योंकि वह एडिटेबल नहीं है। आपको उस ईमेल टेम्पलेट को एडिटेबल बनाना होगा। यह कैसे कर सकते हैं इसकी जानकारी मैंने अपनी पिछली वीडियो में दिया हुआ है और उस वीडियो का जो थंबनेल है ना, इस समय आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले आपको इस वीडियो को देखना बहुत जरूरी होगा। वैसे आपकी सुविधा के लिए इस वीडियो का जो लिंक है ना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, यानी जो वीडियो आप देख रहे हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, तो आप वहां से इस वीडियो को देख सकते हैं। इसके बाद जो दूसरी जानकारी होनी चाहिए वह यह होनी चाहिए कि जैसे मान लीजिए आपने एक ईमेल टेम्पलेट को डाउनलोड कर लिया है। अब डाउनलोड करने के बाद कुछ चीजें तो यह है कि आप किसी को भी ईमेल सेंड करेंगे, मतलब आप अपने किसी भी क्लाइंट को ईमेल सेंड करेंगे तो उसमें कुछ चीजें हैं जो कॉमन है, जैसे में आपका नाम, आपका मोबाइल नंबर, आपका एड्रेस, यह जो सारी चीजें हैं आपके हर ईमेल में जब भी आप किसी क्लाइंट को सेंड करेंगे तो ये एक बार आपको अगर इसकी सेटिंग कर दिए तो बार बार आप उसको सेटिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दूसरा चीज क्या है, यदि आप हमारे उस ईमेल टेम्पलेट को ध्यान देंगे तो उसमें नीचे की ओर कई तरह के सोशल मीडिया के आइकन बने हुए हैं, लेकिन जरूरी तो नहीं है कि आप हर सोशल मीडिया के साथ जुड़े हुए हों, यानी कि हर सोशल मीडिया पर आपका अकाउंट हो। जैसे मान लीजिए एक सोशल मीडिया अकाउंट है पिंटरेस्ट और उस पिंटरेस्ट पर आपका अकाउंट नहीं है और अब आप चाहते हैं कि वह जो पिंटरेस्ट का आइकॉन है वह आपके उस ईमेल टेम्पलेट से हट जाए, तो यह कैसे हटा सकते हैं। और दूसरा चीज, जैसे मान लीजिए आप फेसबुक के ऊपर हैं और आप अपने फेसबुक अकाउंट का जो लिंक है वो इंसर्ट करना चाहते हैं तो ये कैसे कर सकते हैं, ये जानकारी आपके पास होनी चाहिए। और तीसरी जानकारी आपके पास यह होना चाहिए कि बिना फॉर्मेटिंग चेंज किए हुए, यानी जो टेक्स्ट हैं उनके कलर चेंज ना हो, वह बोल्ड है, इटैलिक है, उसमें कोई चेंजेस ना हो और आप आसानी से अपने क्लाइंट की डिटेल उसमें एडिट करके बदल सकें। मतलब क्लाइंट का नाम बदल लें, उनकी डेट ऑफ बर्थ जो लिखी हुई है, उनका पॉलिसी नंबर लिखा हुआ, ये सारी चीज एडिट कैसे कर सकते हैं, ये जानकारी आपको होनी चाहिए। यानी कि यह जो सारी एडिटिंग है आप मोबाइल के जरिए कैसे कर सकें, ये जानकारी आपके पास होनी चाहिए। तो दोस्तों, आज की यह जो वीडियो बनने जा रही है ना, इसमें इन्हीं सब एडिटिंग के विषय में हम जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित हुए हैं। निश्चित रूप से यह वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन एक बार जब आपको यह सारी जानकारी हो जाती है ना, तो फिर जितनी भी तरह की ये LIC के ईमेल टेम्पलेट हैं, इनको उपयोग करना आपके लिए इतना आसान हो जाएगा ना, आप खुद से बोलेंगे कि काश मुझे इसकी जानकारी पहले से होती। तो दोस्तों अब आपके विशेष समय को नष्ट न करते हुए सीधे हम चलते हैं अपने मूल विषय की ओर। तो दोस्तों अब जो जानकारी है ना, पिछली वीडियो में जहां तक मैंने जानकारी दे दी थी, अब उसके बाद की जानकारी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। तो सबसे पहले हम अपने गूगल डॉक्स को ओपन कर लेते हैं। जैसा कि इस समय आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, हम इस पर क्लिक कर दिए और गूगल डॉक्स का जो अकाउंट है मेरा, यह अकाउंट ओपन हो चुका है। और यह जो एडिटेबल मैंने टेम्पलेट बना लिया था, यह इस समय आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। मैं इस पर क्लिक करके इस ईमेल टेम्पलेट को ओपन कर लेता हूं। अब देखिए हमारे मोबाइल में यह ईमेल का टेम्पलेट ओपन हो चुका है और अब इसमें हम जैसे मान लीजिए यह जो क्लाइंट का नाम लिखा हुआ है डियर शिव शंकर जी, हम यहाँ पर क्लाइंट के नाम को चेंज करते हैं तो ये कैसे करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर यदि आप नीचे की ओर ध्यान देंगे तो आपको एक पेंसिल जैसा बना हुआ दिखाई दे रहा होगा। अब दोस्तों जैसे ही हम इस पेंसिल के आइकॉन पर क्लिक करेंगे, हम इस ईमेल टेम्पलेट में एडिट कर पाएंगे। तो चलिए हम इस पेंसिल के आइकॉन पर क्लिक करके एडिट करते हैं। अब यहाँ पर देखिए डियर शिवशंकर जी लिखा हुआ है। हम इसके आगे क्लिक करके सबसे पहले हम इसको बैक स्पेस की जो बटन बनी हुई है हम इसे हटा देते हैं। अब इस पर हम नाम लिखते हैं अपने क्लाइंट का। मान लीजिए हमारे क्लाइंट का नाम है रमेश चंद्रा, तो हम देखिए यहाँ पर रमेश चंद्रा लिख देते हैं। अब हमने रमेश चंद्रा लिख दिया है और अब क्लाइंट का नाम यहाँ पर चेंज हो चुका है। आइए अब हम अगली सेटिंग देखते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर भी हमको अपने क्लाइंट का नाम चेंज करना होगा। तो जैसे हमने अभी ऊपर रमेश चंद्रा लिखा है, ठीक उसी तरह से यहाँ पर भी एडिट करके हम रमेश चंद्रा लिख देंगे। लेकिन एक चीज आपको यहाँ पर ध्यान देना बहुत जरूरी है, आप पूरा का पूरा जो फॉर्मेट है ना, आप उसको नहीं बदलेंगे। जैसे मान के चलिए यहाँ पॉलिसी होल्डर नेम लिखा है, तो सिर्फ और सिर्फ पॉलिसी होल्डर नेम को ही सेलेक्ट करके आप मिटाएंगे। और जब पॉलिसी होल्डर नेम लिखकर अगर आप इसको बैक स्पेस से अगर मिटाते हैं और उसके बाद अगर कुछ लिखते हैं तो इसकी फॉर्मेटिंग चेंज नहीं होगी और आप जो नाम लिखना चाहेंगे या यहाँ पर जो भी हेडिंग देना चाहेंगे बिना फॉर्मेटिंग के चेंज हुए वो आसानी से एडिट हो जाएगा। अब दोस्तों यदि आप इस टेम्पलेट को थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर सम इंपॉर्टेंट लिंक्स मिलेगा। यहाँ पर है क्या कि आप किसी वीडियो का लिंक या फिर किसी वेबसाइट का लिंक आप यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। तो आप अपने मोबाइल में यहाँ पर लिंक कैसे इंसर्ट करेंगे, आइए इसको देखते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमको करना क्या होगा कि हमारे पास जिस भी चीज का लिंक हम लगाना चाहते हैं वो लिंक हमारे पास कॉपी होना चाहिए। तो एग्जाम्पल के लिए मैं यूट्यूब के वीडियो का लिंक ही ले लेता हूं कि कैसे हम यूट्यूब के वीडियो के लिंक को यहाँ पर इंसर्ट करेंगे। तो चलिए हम एक यूट्यूब की वीडियो को सर्च कर लेते हैं और उसके लिंक को हम यहाँ पर लगाते हैं। जैसे ये देखिए यूट्यूब की वीडियो है और हम इसके लिंक को इंसर्ट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर देखिए नीचे की ओर या शेयर की बटन बनी हुई है। जैसे ही आप इस शेयर की बटन पर क्लिक करेंगे और हम यहाँ से लिंक को कॉपी कर लिए हैं। ठीक इसी तरह से आप लिंक कॉपी कर लीजिए और उसके बाद हम अपने इस टेम्पलेट के ऊपर आ जाते हैं और यहाँ यह जो mobile यूजर लिखा हुआ है, चलिए हम इस mobile यूजर के बगल में जो क्लिक here लिखा हुआ है सबसे पहले हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद यह देखिए थ्री डॉट बना हुआ आपको दिखाई दे रहा होगा और यहाँ देखिए इंसर्ट लिंक का ऑप्शन आ गया, हम इस पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ जो क्लिक here लिखा है हम इसको छेड़छाड़ नहीं करेंगे, जहाँ लिंक लिखा हुआ है हम यहाँ पर इस लिंक को पेस्ट कर देंगे और ऊपर जो सही का निशान बना हुआ है हम उस पर क्लिक कर देंगे। ऐसा करते ही यह लिंक यहाँ पर अब इंसर्ट हो चुका है और ऊपर में जो सही का निशान बना हुआ है उस पर क्लिक करके हम इस टेम्पलेट में इस लिंक को सेव कर दिए। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि यह चीजें आपको समझ में आ गई होंगी, लेकिन यहाँ पर अगर कोई कंफ्यूजन होता है ना तो थोड़ा सा इस वीडियो को फिर से बैक करके और आप इस लिंक को कैसे इंसर्ट किया जाता है एक बार और देख लें। चलिए अब हम अगली जानकारी पर चलते हैं। अब अगली जानकारी क्या है, यहाँ पर देखिए नीचे की ओर कई तरह के सोशल मीडिया आइकॉन बने हुए हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि यह जो सोशल मीडिया के आइकॉन हैं हम यहाँ पर लिंक कैसे लगाएंगे। दोस्तों मैंने जीवन बीमा अभिकर्ताओं के लिए कई सारे डिजिटल बिजनेस कार्ड बनाए हुए थे और उसका कई अभिकर्ताओं ने ऑर्डर भी किया, लेकिन उस ऑर्डर के करने के बाद एक समस्या मुझको देखने को बार-बार मिली और वह समस्या यह थी कि लोग अपनी जो प्रोफाइल है, जैसे मान लीजिए फेसबुक के ऊपर उनका अकाउंट तो बना हुआ है, लेकिन उनको ये पता नहीं कि हम फेसबुक का जो हमारा अकाउंट है हम उसके लिंक को कैसे सर्च करेंगे। यह बहुत बड़ी समस्या का कारण है। तो निश्चित रूप से मुझे लगता है कि जब आप इस ईमेल टेम्पलेट में इस आइकॉन में अपने लिंक को लगाना चाहेंगे तो वहां पर आपको दिक्कत होगी यदि आपको यह जानकारी नहीं है। तो सबसे पहले तो हमको यह समझना होगा कि ये जितनी भी सोशल मीडिया आइकॉन यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, यदि आपका अकाउंट इन सोशल मीडिया पर है तो आप अपने इन सोशल मीडिया अकाउंट का लिंक कैसे, मतलब अपने प्रोफाइल का लिंक कैसे आप सर्च कर सकते हैं, उसको कॉपी कर सकते हैं। तो चलिए हम इसको देख लेते हैं। तो इसके लिए है क्या कि हमने अपने मोबाइल को ऑन कर लिया और सबसे पहले हम नोटपैड को ओपन कर लिए हैं। अब दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं कि हम अपने फेसबुक अकाउंट का लिंक कैसे निकालेंगे। अब दोस्तों जैसा कि आप इस समय देख रहे हैं, जब आप अपने फेसबुक के एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो जो फेसबुक का होम पेज है वह कुछ इस तरह से दिखाई देता है। अब यदि आप ऊपर में ध्यान देंगे तो ऊपर में राइट साइड में, मतलब बिल्कुल राइट साइड में आपको आपकी फोटो दिखाई देगी। यहाँ पर जैसा कि इस समय आपको दिखाई दे रहा है, एक गोल सर्कल में यहाँ पर फोटो हमारी डिस्प्ले नहीं हो रही है, लेकिन जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको क्लिक करते ही यहाँ पर आपकी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। अब यदि आप नीचे ध्यान दीजिए, थोड़ा सा नीचे जहां पर कि हमारा नाम लिखा हुआ है उसके जस्ट नीचे ऐड टू स्टोरी लिखा हुआ है और उसके जस्ट बगल में आप ध्यान दीजिए तो थ्री डॉट बने हुए आपको दिखाई दे रहे हैं। आपको इस थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है। अब दोस्तों जैसे ही आप इस थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे आपकी जो स्क्रीन है कुछ इस तरह से बदल जाएगी और यहाँ पर देखिए प्रोफाइल सेटिंग आपको मिल जाएगा। अब यदि आप नीचे की ओर ध्यान दीजिए, बिल्कुल नीचे की ओर ध्यान दीजिए तो योर प्रोफाइल लिंक लिखा हुआ दिखाई दे रहा है और उसके जस्ट नीचे कॉपी लिंक लिखा हुआ है। तो हम यहाँ पर जो कॉपी लिंक लिखा हुआ है हम इस पर क्लिक कर देते हैं और इसको क्लिक करने के बाद फिर हम चलते हैं अपने मोबाइल में नोटपैड ओपन कर लेते हैं और उस नोटपैड के अंदर इस लिंक को पेस्ट कर देते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर नोटपैड के अंदर अपना जो फेसबुक के अकाउंट का लिंक है इसको पेस्ट कर दिया है। अब चलिए हम अगले सोशल मीडिया अकाउंट की ओर चलते हैं और अगला सोशल मीडिया अकाउंट है ट्विटर का। अब दोस्तों यदि आप अपने मोबाइल में ट्विटर के एप्लीकेशन को अगर आप ओपन करते हैं तो ट्विटर की होम स्क्रीन कुछ इस तरह से आपको दिखाई देती है। अब यहाँ पर यदि बिल्कुल ऊपर में लेफ्ट साइड में यदि आप ध्यान देंगे तो तीन लाइन बना हुआ आपको दिखाई दे रहा है। आपको इस तीन लाइन के ऊपर क्लिक करना है। अब दोस्तों जैसे ही आप इस तीन लाइन के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से एक नया ऑप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर भी देखिए प्रोफाइल लिखा हुआ आपको मिल जाएगा। आप इस प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। अब जैसे ही आप प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके ट्विटर अकाउंट की प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। अब इस प्रोफाइल में यदि बिल्कुल ऊपर में राइट साइड में अगर आप ध्यान दीजिए तो यहाँ भी देखिए थ्री डॉट बना हुआ आपको दिखाई दे रहा है। आपको इस थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए थ्री डॉट पर क्लिक करते ही देखिए हमको शेयर का ऑप्शन मिल गया है। अब हमको शेयर की बटन पर क्लिक करना होगा। अब शेयर की बटन पर क्लिक करते ही आप अपने इस अकाउंट के लिंक को तरह तरह की जो सोशल मीडिया है, जैसे व्हाट्सएप हो गया या जो भी दूसरे सोशल मीडिया एप्लीकेशन आप यूज करते हैं, उस पर शेयर करने का ये ऑप्शन आपको मिल जाता है। फिलहाल हमें इनका उपयोग नहीं करना है। यहाँ पर जो कॉपी टू क्लिप बोर्ड बना हुआ है हमें इस पर क्लिक करना होगा। अब जैसे ही आप कॉपी टू क्लिप बोर्ड पर क्लिक करेंगे आपकी जो प्रोफाइल का लिंक है, यानी आपके ट्विटर की प्रोफाइल का जो लिंक है वो कॉपी हो जाएगा। अब इसके बाद हम चलते हैं फिर से नोटपैड का जो एप्लीकेशन मैंने ओपन किया हुआ है हम उस पर चलते हैं और इसका जो लिंक है इसको भी हम वहां पर पेस्ट कर देते हैं। तो दोस्तों अब जो हमारे ट्विटर अकाउंट का लिंक है वह यहाँ पर पेस्ट हो चुका है। अब हम चलते हैं अगले एप्लीकेशन की ओर। अब अगला एप्लीकेशन है यूट्यूब का। अब दोस्तों जब आप अपने मोबाइल में यूट्यूब के एप्लीकेशन को ऑन करते हैं तो आपकी मोबाइल की स्क्रीन कुछ इस तरह से दिखाई देती है। अब यहाँ पर आपको करना क्या है कि बिल्कुल ऊपर में जब राइट साइड में आप ध्यान देंगे तो यहाँ पर आपको अपनी फोटो दिखाई देगी। अगर आपने यूट्यूब पर अपनी फोटो लगाई हुई है तब, मतलब आपको यहाँ पर बिल्कुल ऊपर में राइट साइड में ध्यान देना है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है जहाँ पर इस समय हमारी फोटो आपको दिखाई दे रही है। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपकी स्क्रीन में कुछ इस तरह के ऑप्शन दिखाई देने लगेंगे। अब दोस्तों यदि आप इन ऑप्शंस में ध्यान दें तो यहाँ देखिए योर चैनल लिखा हुआ आपको मिल जाएगा। हमको इस योर चैनल जो लिखा हुआ है यहाँ पर क्लिक करना होगा। अब जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही जो आपका यूट्यूब का चैनल होगा वह ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर बिल्कुल ऊपर में राइट साइड में ध्यान दीजिए तो थ्री डॉट बने हुए आपको दिखाई दे रहे हैं। इस थ्री डॉट के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप इस थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही शेयर का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। चलिए हम इस शेयर के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करते ही कॉपी लिंक का ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है, हम इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हम इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे हमारे यूट्यूब चैनल का जो लिंक है यह कॉपी हो चुका है। अब चलिए फिर से हम नोटपैड में चलते हैं। अब यूट्यूब का जो हमारे चैनल का लिंक है इसको हम अपने नोटपैड में पेस्ट कर देते हैं। तो देखिए हमारे यूट्यूब चैनल का जो लिंक है यह भी नोटपैड में पेस्ट हो चुका है। अब एक और एप्लीकेशन को हम देख लेते हैं। अब जैसे मान लीजिए कि आपका लिंक्डइन के ऊपर भी कोई अकाउंट है और आप उसके लिंक को भी ईमेल टेम्पलेट के साथ अटैच करना चाहते हैं तो ये कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लिंक्डइन के अकाउंट को ओपन करते हैं। जब आप अपने मोबाइल में लिंक्डइन की एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपके मोबाइल की स्क्रीन कुछ इस तरह से दिखाई देगी। अब यहाँ पर बिल्कुल ऊपर में लेफ्ट साइड में आप ध्यान दीजिए, जो सर्च का ऑप्शन बना हुआ है उसके जस्ट बगल में देखिए हमारी फोटो बनी हुई आपको दिखाई दे रही होगी। योर स्टोरी से ऊपर जो छोटी सी फोटो बनी हुई है हमको वहां पर क्लिक करना होगा। अब दोस्तों जैसे ही आप वहां पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही यह कुछ नए ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। यहाँ पर यह जो व्यू प्रोफाइल लिखा हुआ है हमें इस पर क्लिक करना होगा। अब व्यू प्रोफाइल पर क्लिक करते ही आपकी जो स्क्रीन है कुछ इस तरह से बदल जाएगी। अब यहाँ पर बिल्कुल बीच में ध्यान दीजिए, ओपन टू लिखा है, उसके जस्ट बगल में ऐड सेक्शन लिखा हुआ है और उसके जस्ट बगल में थ्री डॉट बने हुए दिखाई दे रहे हैं। तो हमें इस थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप इस थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करते हैं आपको यह दो ऑप्शन मिल जाते हैं, शेयर प्रोफाइल वाया मैसेज या शेयर प्रोफाइल वाया। तो यहाँ पर यह जो नीचे वाला ऑप्शन मतलब सेकंड ऑप्शन दिखाई दे रहा है जहां लिखा हुआ है शेयर प्रोफाइल वाया, हम इस पर क्लिक कर देते हैं। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही यह देखिए यहाँ पर आपको फिर से कॉपी टू क्लिपबोर्ड के ऊपर क्लिक करना होगा। कॉपी टू क्लिपबोर्ड पर क्लिक करते ही लिंक्डइन की जो प्रोफाइल का लिंक है यह कॉपी हो जाएगा। अब इस लिंक को भी हम चलते हैं अपने नोटपैड के ऊपर हम सेव कर लेते हैं। अब देखिए लिंक्डइन पर भी जो हमारी प्रोफाइल का लिंक है इसको भी मैंने अपने नोटपैड में कॉपी पेस्ट कर लिया है। तो दोस्तों इसी तरह से आप जितने भी सोशल मीडिया अकाउंट हैं जिनसे आप जुड़े हुए हैं आप उसके लिंक को कॉपी कर सकते हैं और कॉपी करके आप नोटपैड में सेव कर लें। अब हमको करना क्या है कि जो ईमेल टेम्पलेट के ऊपर जो आइकॉन बने हुए हैं उस पर इस लिंक को इंसर्ट करना है। तो आइए देखते हैं कि अब हम इस लिंक को ईमेल टेम्पलेट में जो आइकॉन बने हुए हैं हम उसमें कैसे इंसर्ट करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले यह जो फेसबुक का अकाउंट है हम इसको कॉपी कर लेते हैं और कॉपी करने के बाद हम चलते हैं अपने ईमेल टेम्पलेट की ओर। अब इस समय देखिए हमने अपना ईमेल टेम्पलेट ओपन कर लिया है और यह जो फेसबुक का आइकॉन बना हुआ है हम इस पर क्लिक करते हैं और एडिट लिंक का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको इस एडिट लिंक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर हमको क्रॉस करके और यह जो लिंक है इसको पेस्ट कर देना है और ऊपर जो सही की निशान बनी हुई है हम इस पर क्लिक कर देंगे। ठीक इसी तरह से यह जितने भी दूसरे आइकॉन हैं आप उसको क्लिक कर सकते हैं। अब जैसे मान लीजिए आपको कोई आइकॉन को डिलीट करना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यह देखिए जैसे इस आइकॉन को मैं डिलीट करना चाहता हूं तो मैं इस पर सेलेक्ट करूंगा और सेलेक्ट करने के बाद यह कुछ नए मेनूज ओपन हो जाएंगे। यहाँ जो थ्री डॉट बना हुआ है हमको इस पर क्लिक करना है। इस थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करते ही डिलीट का ऑप्शन मिल जाएगा। अब जैसे ही आप इस डिलीट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यह जो आइकॉन है आपके टेम्पलेट से रिमूव हो जाएगा। तो दोस्तों इसी तरह से बारी-बारी से आप जितने भी सोशल मीडिया अकाउंट से आप जुड़े हुए हैं, आप उनके लिंक को यहाँ पर एडिट कर सकते हैं, आप नाम बदल सकते हैं, मतलब आप अपने क्लाइंट का नाम बदल सकते हैं। और जैसे ही आप इतना सब कुछ कंप्लीट कर लेते हैं, आप अपने जो ईमेल का टेम्पलेट है आप इसको सेव कर लीजिए और अब आप अपने इस ईमेल का उपयोग क्लाइंट को मैसेज मतलब मेल सेंड करने के लिए कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे यह पूरा भरोसा है कि अब आपको यह पता हो गया होगा कि जो हमारा ईमेल टेम्पलेट है आप इसको डाउनलोड करने के बाद कैसे सेव कर सकते हैं और उसके बाद अपनी मोबाइल के जरिए आप इसमें तरह-तरह की एडिटिंग कैसे कर सकते हैं, लिंक कैसे इंसर्ट कर सकते हैं, यह सारी जानकारी अब आपके पास हो गई होगी। लेकिन जब यह जानकारी अब आपके पास हो गई है तो एक चीज का पता होना आपके लिए बहुत जरूरी है और वह यह है कि आप मोबाइल के जरिए आप अपने मेल को शेड्यूल कैसे कर सकते हैं। वास्तव में जितने भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म हैं, यदि आप वहां पर शेड्यूलिंग करने का प्रयास करेंगे तो मैक्सिमम एक साल से लेकर और तीन साल तक, अधिकतम तीन साल तक आप किसी चीज को शेड्यूल कर पाएंगे, यानी किसी मैसेज को या फिर मेल को शेड्यूल कर सकते हैं। लेकिन जीमेल का जो एप्लीकेशन है इसके जरिए आप पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल तक के मेल को शेड्यूल कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि यदि आपके पास यह जानकारी होती है तो इसकी वजह से आप अपने बहुत सारे काम बड़े ही आसानी से कर सकते हैं। अब दोस्तों यह जो वीडियो है जिसमें कि जीमेल के जरिए आप किसी मेल को कैसे शेड्यूल कर सकते हैं, जिसका कि थंबनेल आपको इस समय स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, इस वीडियो का लिंक आपको यह जो वीडियो है इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट सेक्शन में दोनों जगह मिल जाएगा, तो आप वहां से आप इस वीडियो को देखकर पूरी जानकारी ले सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर मैं एक बात बताना जरूरी समझता हूँ। एक्चुअली है क्या कि आप जब मेल की एडिटिंग करेंगे तो इसमें कई सारी चीजें ऐसी हैं जो कि सिर्फ एक बार एडिट करनी है। जैसे में यदि आप इस ईमेल टेम्पलेट में नीचे की ओर ध्यान दीजिए तो यहाँ पर जो एजेंट का नाम है, यानी जहाँ पर आपका नाम, आपका पता, आपका मोबाइल नंबर है, यह हर ईमेल में सेम रहेगा। इसके बाद एक बार जब आपने सोशल मीडिया का यह जो आइकॉन है इस पर लिंक इंसर्ट कर दिया तो यह जितने भी मेल भेजेंगे, ऐसा नहीं है कि हर मेल में आपको ये अलग-अलग सेव करना है। आप एक बार कॉपी करेंगे और उसके बाद अपने जीमेल के अकाउंट को ओपन कीजिए, पेस्ट कीजिए, तो इसमें कोई भी चेंजेस करने की आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी। आवश्यकता क्या पड़ेगी, जैसे मान लीजिए अब एग्जाम्पल के तौर में हम इसी टेम्पलेट को ले लेते हैं जिसमें कि LIC की प्रीमियम ड्यू इंटीमेशन की इंफॉर्मेशन देनी है। तो इसमें आपको क्या चेंज करना पड़ेगा, क्लाइंट का नाम हो गया, उसका मोबाइल नंबर हो गया, उसका पॉलिसी नंबर हो गया, मतलब ये जो सारी चीजें हैं एक बार आपने एडिट कर दिया। अब उसकी प्रीमियम ड्यू का इंटीमेशन आप भेज रहे हैं, तो ऐसा तो नहीं है कि जब दूसरा मेल आप लिखेंगे तो उसमें उसका पॉलिसी नंबर बदल जाएगा, उसका नाम बदल जाएगा, कुछ भी चेंजेस नहीं होंगे। आपको सिर्फ एडिट क्या करना पड़ेगा, हर मेल में उसकी जो नेक्स्ट प्रीमियम ड्यू है सिर्फ उसको आपको बदलने की जरूरत पड़ेगी और फिर उस क्लाइंट को एक नया मेल शेड्यूल कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक चीज और जरा सोच कर देखिएगा, जैसे मान लीजिए आज आपने किसी क्लाइंट को 20 साल की कोई पॉलिसी आपने सेल की और उसकी जो 20 साल की पॉलिसी है हाफ ईयरली मॉड में आप उसको सेल किए हैं, तो अब उसको कितने मेल आपको भेजने होंगे, यानी कि पूरे पॉलिसी टर्म में आपको सिर्फ और सिर्फ 40 बार मेल सेंड करने हैं। तो इससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि यह कार्य कितना आसान है। अब चूंकि मैंने इस ईमेल टेम्पलेट का उपयोग कई बार मैंने किया है और करता भी हूं, और मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि एक बार जब आप इस कार्य को करने के लिए स्टार्ट करेंगे ना, जैसे मान लीजिए अगर आपको 40 मेल लिखने हैं तो जो पहला मेल होगा उस मेल में जितना समय लगेगा वो लगेगा। इसके बाद जो नेक्स्ट मेल होंगे जिसमें कि सिर्फ आपको जो नेक्स्ट प्रीमियम ड्यू है इसको चेंज करना है, इन सभी चीजों को करते हुए मुझे लगता है कि अधिकतम आपका 20 मिनट से 25 मिनट खर्च होगा और 20-25 मिनट के अंदर आप उसके पूरे पॉलिसी टर्म का इंटीमेशन सेंड कर पाएंगे। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में यह जो छोटी सी जानकारी दी गई है यह जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी। और अब जो हमारी आने वाली वीडियो है उसमें जो तरह-तरह के इंटीमेशन हैं, मतलब आपकी पॉलिसी सर्विसिंग कैसे बेहतर हो और आप ईमेल के जरिए और दूसरे जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उनका उपयोग करते हुए न्यू बिजनेस कैसे कर पाएं, इसकी जानकारी मैं अब आने वाली वीडियोस में पोस्ट करूंगा। तो यदि आप इस तरह की जानकारी से अपडेट रहना चाहते हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे यही कहूंगा कि अभी तुरंत का तुरंत हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों वीडियो के लास्ट में एक रिक्वेस्ट हमारी है, रिक्वेस्ट यह है कि यदि आपने हमारी इस वीडियो को देखा और यह वीडियो आपको उपयोगी लगी है तो इस वीडियो के नीचे एक छोटी सी लाइक की बटन बनी है और आपको करना सिर्फ ये है कि उस लाइक की बटन पर एक बार क्लिक कर दें। आपका यह एक बार का क्लिक हमारी इस वीडियो को और हमारे चैनल को, या फिर मैं यूं कहूं कि आपका यह जो एक लाइक है यह मुझे सपोर्ट करेगा। तो मैं यह उम्मीद करता हूं कि आपकी एक लाइक हमारी इस वीडियो पर जरूर मिलेगी। अब दोस्तों इसी के साथ मैं अपनी इस वीडियो को समाप्त करता हूं। आपने अपना कीमती समय हमें दिया है, इसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूं। धन्यवाद। Thank you very much.